दोस्त, अगर आप लोग सऊदी अरेबिया में रहते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी होता है अरबी सीखना, क्योंकि अगर आप अरबी सीख लेते हो तो आप हर जगह मुश्किल परेशानी से बचोगे। तो चलिए आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत आसान तरीक़ा से अरबी सिखाऊंगा हिंदी के माध्यम से, ताकि आप लोगों को सऊदी में दिक्कत ना हो। तुम क्यों पूछे, तुम क्यों पूछे, इसको अरबी में बोलेंगे इंता लेस इस्सल्त, इंता लेस इस्सल्त, यानी तुम क्यों पूछे। इसी तरीक़ा से बोलेंगे हम लोग तुम क्यों नहीं पूछे। पहले बोले थे तुम क्यों पूछे, आप बोल रहे हैं तुम क्यों नहीं पूछे, तुम क्यों नहीं पूछे, इसको अरबी में बोलेंगे इंता लेस माफ़ी इस्सल्त, इंता लेस माफ़ी इस्सल्त। दोस्त पूछने को इस्सल भी बोलते हैं, इस्सल्त भी बोलते हैं, ठीक है। इस्सल इस्सल्त, तुम का मतलब होता है इंता, क्यों का मतलब होता है लेस, नहीं का मतलब होता है माफ़ी, पूछे का मतलब होता है इस्सल्त। हिंदी में हम लोग बोलते हैं तुम क्यों नहीं गए, तुम क्यों नहीं गए, हिंदी में बोलते हैं तुम क्यों नहीं गए, इसको अरबी में बोलेंगे इंता लेस माफिरू, इंता लेस माफिरू। तुम का मतलब होता है इंता, क्यों का मतलब होता है लेश, नहीं का मतलब होता है माफ़ी, गए का मतलब होता है रूह। तो तुम क्यों नहीं गए, अरबी में बोलेंगे इंता लेस माफिरू। दोस्तों अगर वीडियो आप लोग को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन प्रेस कर लेना, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हिंदी में बोलते हैं हम लोग आज तुम जाओ, आज तुम जाओ, इसको अरबी में बोलेंगे अलियोम इंता रूह, अलियोम इंता रूह। आज का मतलब होता है अरबी में अलियोम, तुम का मतलब होता है अरबी में इंता, जाओ का मतलब होता है अरबी में रूह। आज तुम जाओ तो अरबी में इसको बोलेंगे अलियोम इंता रूह, ठीक है। हिंदी में हम लोग बोलते हैं सब आदमी जाओ आज, सब आदमी जाओ आज, तो इसको कपिल अरबी में आपको कैसे बोलेगा, कुल्लो नफर रूह अलियोम, कुल्लो नफर रूह अलियोम। तो इसका मतलब होता है सब का मतलब होता है अरबी में कुल्लो, आदमी का मतलब होता है अरबी में नफ़र, जाओ का मतलब होता है अरबी में रूह, आज का मतलब होता है अरबी में अलियोम। तो पूरा बोलेंगे सब आदमी जाओ आज, इसको अरबी में बोलेंगे कुल्लो नफ़र रूह अलियोम। हिंदी में बोलते हैं हम लोग तुम क्यों बोले, तुम क्यों बोले, इसको अरबी में कपिल आपको कैसे बोलेगा, इंता एश कलाम, यानी तुम क्या बोले, सॉरी सर यानी थोड़ा गलती हो गया भाई लोग, तुम क्या बोले, तुम क्या बोले, इसको अरबी में बोलेंगे इंता एस कलाम, इंता एस कलाम, तुम क्या बोले, यानी कि अरबी में बोलेंगे इंता एश कलाम। हिंदी में मुझे दूध चाहिए, हम लोग हिंदी में बोलते हैं कि मुझे मुझे दूध चाहिए, मुझे दूध चाहिए, इसको अरबी में बोलेंगे आना अबगा हलीब, आना अबगा हलीब। दोस्त आप लोगों को कपिल किस तरह से बोलेगा अरबी में, तो उसका मतलब मैं आपको हिंदी से लेकर अरबी में समझाता हूँ, ठीक है। मुझे दूध चाहिए यानी कि आना अबगा हलीब, तो मुझे का मतलब आना, दूध का मतलब हलीब, चाहिए का मतलब अबगा।
hindi में हम लोग बोलते हैं मुझे नाश्ता चाहिए, मुझे नाश्ता चाहिए। तो अरबी में आपको कपिल किस तरह से बोलेगा? अना अबगा फतूर, अना अबगा फतूर। तो मुझे का मतलब होता है अरबी में आना, नाश्ते का मतलब होता है अरबी में फतूर, चाहिए का मतलब होता है अरबी में अबगा। दोस्त अगर कोई मिस्टेक हो, कोई गलती हो तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अरबी में कुछ लिखने में कभी कभी मिस्टेक हो जाता है। hindi में हम लोग बोलते हैं दही लेकर आओ, दही लेकर आओ। इसको अरबी में बोलेंगे जिप ज़बादी, जिप ज़बादी। तो दोस्त हर वर्ड अरबी और hindi में बैठेगा नहीं, क्योंकि कुछ वर्ड ऐसा है कि जो आगे पीछे होता है तो मुझे आप लोग को अलग तरीके से समझाना पड़ता है, ठीक है मेरे भाई। hindi में हम लोग बोलते हैं जाओ जूस लेकर आओ, जाओ जूस लेकर आओ। इसको अरबी में बोलेंगे रूह जिप असीर, रूह जिप असीर। जाओ का मतलब होता है अरबी में रूह, जूस का मतलब होता है अरबी में असीर, और लेकर आओ चाहे लाओ, ठीक है, इसको बोलते हैं जिप, ठीक है। जाओ जूस लेकर आओ, अरबी में बोलेंगे रूह जिप असीर। hindi में हम लोग बोलते हैं एक किलो मछली चाहिए, एक किलो मछली चाहिए। इसको अरबी में कैसे बोलेंगे या कपिल आपको कैसे बोलेगा? वाहिद किलो अबगा समक, वाहिद किलो अबगा समक। तो एक को बोलता है अरबी में वाहिद, यानी एक किलो को बोलेंगे वाहिद किलो, मछली को बोलेंगे समक, चाहिए को बोलेंगे अबगा। तो बोलेंगे पूरा एक किलो मछली चाहिए, तो इसको अरबी में बोलेंगे वाहिद किलो यानी एक किलो, अबगा यानी चाहिए, समक यानी मछली। hindi में बोलते हैं कल जल्दी उठना, कल जल्दी उठना। हम लोग बोलते हैं किसी को ना कल जल्दी उठना, तो कपिल आपको किस तरह से बोलेगा? बुकरा बदरी गुम, बुकरा बदरी गुम। कल का मतलब होता है अरबी में बुकरा, जल्दी का मतलब होता है अरबी में बदरी, उठने का मतलब होता है गुम, ठीक है, यानी उठो या, या उठ या उठना, ठीक है, कल जल्दी उठना। hindi में बोलते हैं कल मुझे फ़ोन करना, कल मुझे फ़ोन करना। तो कपिल आपको किस तरह से बोलेगा, क्योंकि पहले मैं hindi बोलता हूँ फिर अरबी बताता हूँ। कपिल आपको बोलेगा बुकरा आना सवी तस्सल, बुकरा आना सवी तस्सल। कल का मतलब होता है अरबी में बुकरा, मुझे का मतलब होता है अरबी में आना, फ़ोन का मतलब होता है अरबी में तस्सल, करने का मतलब होता है अरबी में सवी। तो कल मुझे फ़ोन करना, अरबी में बुकरा आना सवी तस्सल। hindi में बोलते हैं मुझे भूख लगी है, मुझे भूख लगी है। तो इसको अरबी में आप किस तरह से कपिल को बोलेंगे या कपिल आपको बोलेगा? आना जुआन, आना जुआन। तो मुझे भूख लगी है, इसका मतलब होता है आना जुआन, ठीक है। मुझे यानी आना, भूख लगी है यानी जुआन, तो मुझे का मतलब होता है आना, अब भूख लगी को बोलते हैं जुआन, जुआन। दोस्त उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मेरे इस वीडियो पे बहुत सारे अरबी वीडियो है, आप लोग जाके देख सकते हैं।